गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से PHP में डेटाबेस को बनाया जाता है, PHP में टेबल को बनाया जाता है। फिर हमने यहाँ पर एक फॉर्म भी बनाया है जिसकी वजह से हमने HTML और CSS थोड़ी बहुत बूटस्ट्रैप की मदद से यूज़ करके एक बहुत ही डिज़ाइनदार फॉर्म बनाया और उस फॉर्म को हमने उसका जो डेटा था उसको डेटाबेस में सेव भी किया। तो मैं यहाँ पर अभी करूँगा क्या कि ये जो मेरा आ, ये वी एस कोड है इसमें एक नई फ़ाइल बनाऊँगा और मैं इसका नाम यहाँ पर रखूँगा 29 अंडरस्कोर और यहाँ पर मैं फेच डेटा इसका नाम रखता हूँ। अब ये यहाँ पर फेच डेटा कह लो उसको या सेलेक्ट डेटा कह लो, मैं select data dot P H P इसका नाम रखता हूँ और मैं यहाँ पर पी एच पी और इस तरह से इसको ऐसे बना देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि एक पी एच पी ब्लॉक बनाया और इसके अंदर मैं यहाँ पर जल्दी से आप लोगों को बताऊँगा किस तरह से आप लोग डेटाबेस से कनेक्ट करने के बाद डेटा को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कनेक्टिंग टू the database वाला ये जो मेरा है ये मैं एज it is copy करूँगा, local host root D B Harry नाम का डेटाबेस और उसी के साथ साथ server name, user name, password, database. तो यहाँ पर मैं अभी करूँगा क्या कि मेरा जो P H P my admin है उसको खोल लूँगा और मेरा P H P my admin खुल रहा है और खुल गया क्योंकि मैंने माई सीक्वल और अपाचे दोनों स्टार्ट कर रखे थे। अगर नहीं कर रखे होते तब मुझे प्रॉब्लम मिल सकती थी, मुझे यहाँ पर एरर देखने को मिल सकता था। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि मेरे पास इस पी एच पी ट्रिप नाम की टेबल में जो कि डी बी हैरी डेटाबेस में रिसाइड करती है उसके अंदर कुछ रिकॉर्ड्स हैं और इन रिकॉर्ड्स को मैं चाहूँगा कि फेच करूँ अपनी पी एच पी स्क्रिप्ट की मदद से और इन सारे रिकॉर्ड्स को एक एक करके डिस्प्ले कराऊँ स्क्रीन पर। तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या कि ये जो मेरा index of C W H P H P है इसको मैं खोल लूँगा और ये select data dot P H P है इस फाइल को भी मैं खोल लूँगा। तो इसको खोल लेते हैं और यहाँ पर अभी कुछ नहीं आया है क्योंकि all I have done is you know सिर्फ मैंने यहाँ पर अपने डेटाबेस को कनेक्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पर कनेक्शन इज सक्सेसफुल तो कम से कम आना चाहिए था, कनेक्शन इन सक्सेसफुल नहीं आ रहा है। ओके, तो मैंने सेव नहीं किया एक्चुअली, इसको मुझे सेव करना पड़ेगा। अब आ जाएगा, रिलोड करूँगा तो देखो कनेक्शन वो सक्सेसफुल आ गया। मैं यहाँ पर करना क्या चाहता हूँ, कनेक्शन बहुत सक्सेसफुल नहीं देखना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर रन करना चाहता हूँ एक क्वेरी। मैं यहाँ पर अपनी इंसर्ट वाली स्क्रिप्ट को रेफर करते हुए यहाँ पर सीक्वल बनाऊंगा और सीक्वल क्वेरी को एग्जीक्यूट करूँगा। तो जो सीक्वल क्वेरी का जो हमने यहाँ पर स्ट्रिंग बनाई है और सीक्वल क्वेरी को यहाँ पर एग्जीक्यूट कराया है, वो दोनों जो स्टेप्स हैं वो हमारी आइडेंटिकल रहती हैं ऑलमोस्ट। हमको बस यहाँ पर जब हम रिकॉर्ड्स को फैच कर रहे हैं तो हम लोगों को एक एक करके सारे रिकॉर्ड्स को फैच करना पड़ता है। अगर हम अपडेट कर रहे हैं तो हमें करना क्या पड़ता है कि आ, ये देखना पड़ता है क्या अपडेट कर रहे हैं। अगर हम डिलीट कर रहे हैं या फिर अगर हम क्रिएट कर रहे हैं तो उन सब चीज़ों में जो है हमारा अलग अलग यहाँ पर क्वेरी जो है चेंज हो जाती है, लेकिन इसको क्वेरी को रन करने का जो हमारा तरीका है वो ऑलमोस्ट सेम रहता है। तो मैं आपको ले जाना चाहता हूँ यहाँ पर P H P my admin में पहले, और यहाँ पर आप देखो एक क्वेरी रन हो रही है select star from P H P trip, और ये जो select star from P H P trip है वो क्या कर रहा है, ये सारे के सारे रिकॉर्ड्स दे रहा है। तो मैं अपनी ये जो मेरी यहाँ पर सेलेक्ट डेटा है इसमें मैं जो सीक्वल लिखने वाला हूँ, मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा। मैं कहूँगा कि select star from P H P trip, ये मेरी सीक्वल क्वेरी है, ठीक है। एक बार ये सीक्वल क्वेरी मैंने लिख दी, मैं कहूँगा रिजल्ट इज इक्वल टू ये, ठीक है, और मैं यहाँ पर ये करूँगा और मैंने कह दिया रिजल्ट जो है वो मेरा है my SQL underscore my SQL I underscore query, और मैंने यहाँ पर इसको एग्जीक्यूट करा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो हम लोग क्या करेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो कि find the number of records return, कि कितने रिकॉर्ड्स आपके रिटर्न हुए, ये आप लोग पता लगा लो पहले। और वो आप कैसे पता लगाते हो, और उसके लिए आपके पास एक फंक्शन होता है, मैं बताता हूँ। एको करो my SQL I underscore num underscore rows, ठीक है, और आप लोगों को लिखना है यहाँ पर डॉलर रिजल्ट, और यहाँ पर सेमीकोलन आप लोग लगा दो। और इसको आप जैसे लोड करोगे ये आपको बताएगा नंबर ऑफ आपके कितने रोज़ इसने रिटर्न करी है। देखो यहाँ पर छः टोटल रोज़ यहाँ पर रिटर्न हुई है और इसने मुझे बता दिया कि आपकी जो क्वेरी है उसने छः रोज़ रिटर्न करी है। तो ये नंबर ऑफ रोज़ हैं जो कि रिटर्न हुई हैं। अब अगर ये जो रोज़ हैं, ठीक है, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं कंट्रोल डी करके इसको डॉलर रोज़ कर देता हूँ, मैं डॉलर नम रोज़ कर देता हूँ या डॉलर नम कर देता हूँ, ठीक है, नम इज इक्वल टू ये कर देता हूँ। और यहाँ पर मैं जैसे ही नम को प्रिंट करूँगा डॉलर नम को, तो यहाँ पर जो है नो सरप्राइजेज मेरे को ये देखने को मिलेगा, यहाँ पर सेम चीज़, कुछ चेंज नहीं होगा, ठीक है। मैं यहाँ पर करना क्या चाहता हूँ, मैं कह रहा हूँ यहाँ पर मैं डिस्प्ले कराना चाहता हूँ row returned by the SQL query. तो ये जो रोज़ रिटर्न हुई है सीक्वल क्वेरी द्वारा, इनको मैं डिस्प्ले कराना चाहता हूँ। अब मेरा टारगेट है कि मैं इनको डिस्प्ले कराऊँ, तो मैं डिस्प्ले कब कराऊंगा? मैं डिस्प्ले तब कराना चाहूँगा जब मेरी नंबर ऑफ रोज़ जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होंगी, क्योंकि अगर वो ज़ीरो हैं तो, तो उनको फैच करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। तो मैं यहाँ पर एक if statement लिखूंगा, मैं कहूँगा कि जब डॉलर नम जो है वो ग्रेटर देन ज़ीरो हो तब आप क्या करें, तब देखो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, तब आप यहाँ पर आ, क्या करें, बोले dollar row is equal to my SQL I underscore fetch underscore A S S O C. अब ये fetch underscore A S S O C क्या करता है, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा डॉलर रिजल्ट। और आप लोग देखो यहाँ पर मैं जब एको कराऊंगा डॉलर रो को या फिर वैर डम कराऊंगा, एको वैर डम, और डॉलर रो। तो ये एक एरे को प्रिंट करेगा। देखो मैं दिखाता हूँ, एक एरे को प्रिंट करेगा जो कि पहला रिकॉर्ड मुझे दिखाएगा। तो ये देखो इसने मुझे पहला रिकॉर्ड दिखाया, one Harry China, one Harry China, ठीक है। तो यहाँ पर इसने मुझे पहला रिकॉर्ड जो है वो दिखा दिया है। लेकिन इसने तो सिर्फ मुझे पहला रिकॉर्ड दिखाया, मुझे तो बाकी के रिकॉर्ड्स भी यार देखने हैं। तब मैं क्या करूँगा अगर मैं और रिकॉर्ड्स भी देखना चाहता हूँ? मैं सिर्फ बी आर यहाँ पर लगा रहा हूँ ताकि नई लाइन में मुझे चीज़ें दिखाई दें, और सिमिलरली जो मेरा ये बी आर है ये मैं यहाँ भी लगा दूँगा। अब मैं क्या करूँगा अगर मैं नेक्स्ट रो प्राप्त करना चाहता हूँ उसकी, अभी तो सिर्फ एक रो मुझे यहाँ पर बता रहा है ये, अगर मैं नेक्स्ट रो प्राप्त करना चाहता हूँ तब मैं सेम चीज़ को रन करूँगा। यहाँ पर मैं कहूँगा कि, अ, रो को वापस से कर दो my S Q I underscore fetch A S S O C, और मैं इसको जब रिलोड करूँगा तो ये देखो इसने मुझे जो दूसरी वाली रो थी वो दे दी। तो ये क्या हुआ, एक बार इसको रन किया मैंने तब मुझे पहला रिकॉर्ड मिला, दूसरी बार रन किया तो दूसरा रिकॉर्ड मिला। ऐसा क्यों हुआ? तो ये जो my S Q I underscore fetch A S S O C function है ये हमको record one by one fetch करके देता रहता है। और कब तक देता रहता है रिकॉर्ड फैच करके? जब तक कि हमारे जो रिकॉर्ड्स हैं वो ख़त्म ना हो जाए डेटाबेस में। तो ये जो हमारा fetch A S S O C है वो एक एसोसिएटिव एरे रिटर्न करता है जो कि नेक्स्ट रिकॉर्ड होता है, जो कि नेक्स्ट रिकॉर्ड को रिप्रेजेंट करता है। ए एस एस ओ सी का मतलब होता है एसोसिएटिव एरे, जो कि इसने रिटर्न किया है हमको। मैं आप लोगों को यहाँ पर इसको छः बार लिख कर दिखाता हूँ। अगर मैं इसको छः बार यहाँ पर लिख दूँ तो ये क्या देगा मुझे, देखो मैं गिन लेता हूँ एक बार मैंने कितनी बार लिखा, एक दो तीन चार पाँच छः सात बार मैंने लिख दिया। तो पहली छः बार तो क्या होगा कि ये मुझे छः के छः रिकॉर्ड देगा और फाइनली ये मुझे क्या देगा, नल दे देगा, कहेगा कि भाई नहीं है कुछ, अब अब नहीं है कुछ, खत्म हो चुकी है एंट्रीज डेटाबेस में, छः एंट्रीज थी बस। अगर यहाँ पर चलो ये तो एक बात हो गई कि भाई my S Q I underscore fetch S S O C को रन करते जाओ, एसोसिएटिव एरे मिलता जाएगा आपको रिकॉर्ड्स का। लेकिन क्या मैं इसको करता रहूँगा? क्या मैं इस तरह से इसको बार बार प्रिंट कराता रहूँगा? अगर सिक्स मिलियन रोज हुई मेरे डेटाबेस में तो क्या मेरे कोड में भी मैं सिक्स मिलियन मल्टीप्लाई बाई ये तीन लाइंस रखूँगा, यानी कि इतने मिलियन ऑफ लाइंस में रखूँगा कोड में? क्या, क्या ये करना फिजिबल है? नहीं, फिजिबल नहीं है। क्या करूँगा मैं? मैं लूप का इस्तेमाल करूँगा। करेक्ट, बिल्कुल सही, मैं लूप का इस्तेमाल करूँगा। और मैं लूप में कंडीशन क्या डालूंगा, आप देखना लूप में क्या कंडीशन डालूंगा। मैं कहूँगा देखो भाई मुझे डॉलर रो तो दे दो, ठीक है, डॉलर रो मुझे देते रहो। कब तक देते रहो डॉलर रो मुझे? जब तक कि डॉलर रो नल ना हो जाए, जब तक कि डॉलर रो नल ना हो जाए, ठीक है। तो मैं एक काम करूंगा, इसको यहाँ पर कमेंट आउट करूंगा और आपके रेफरेंस के लिए इसको मैं रख दूंगा यहीं पर, और मैं यहाँ पर रख दूंगा we can fetch in a better way using the while loop. अब ये चीज़ कोई करके नहीं बताता है, मुझे ये चीज़ बहुत गलत लगती है कि डायरेक्टली लोग वाइल लूप दिखा देते हैं कि देखो इस तरह से आप फैच कर सकते हो, लेकिन my S Q I underscore fetch A S S O C जो है वो नेक्स्ट रो को रिटर्न कर रहा है यहाँ पर। ये बात को हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है। तो मैं क्या करूँगा, इसे कॉपी किया, मैं कहूँगा while dollar row is equal to MySQLi underscore fetch A S S O C dollar result. और मैं यहाँ पर कहूँगा कि जब तक, अब ये, ये लूप कब तक जो है ट्रू करेगा, ये ट्रू कब होगा, ये ट्रू तब होगा जब MySQLi underscore fetch A S S O C जब तक नल रिटर्न नहीं कर रहा हो। जैसे ही इसने नल रिटर्न किया ये लूप एग्जिट कर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको अभी लिख देता हूँ, ठीक है। और मैं var dump का भी यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन मैं देखो क्या करूँगा, अभी तो मैं सिर्फ var dump का यूज़ कर रहा हूँ। अभी मैंने यहाँ पर देखो ये लिखा सिर्फ, तो क्या होगा, डॉलर रो सबसे पहले पहला रिकॉर्ड फैच करेगा, ये नल नहीं होगा इसलिए ये लूप के अंदर जाएगा और जो पहला वाला लाइन है उसको एग्जीक्यूट करेगा, बी आर को एग्जीक्यूट करेगा, वापस आएगा, ये सब करता रहेगा जब तक ये नल ना हो जाए। लुक्स गुड, देखते हैं चलता है कि नहीं। और ये देखो ये चल रहा है। इसने क्या किया कि मुझे एक एक करके सारे के सारे जो रिकॉर्ड्स थे वो दे दिए, 1 2 3 4 5 6, ये सारे रिकॉर्ड्स इसने मुझे फैच करके दे दिए। सो I hope कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी अभी। अब यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे मैंने डॉलर, अ, रो को var dump की मदद से क्यों प्रिंट किया, मैं एक एक करके इसकी जो एंट्रीज है वो क्यों नहीं ले रहा हूँ। वो भी ले सकता हूँ यार मैं, कोई ऐसी बात नहीं है। देखो मैं यहाँ पर एक स्ट्रिंग भी बना सकता हूँ, ये तो मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा था। मैं यहाँ पर कुछ इस तरह भी कर सकता हूँ कि हेलो, आ, मैं यहाँ पर सबसे पहले सीरियल नंबर लिख सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा एको और मैं यहाँ पर लिखूँगा dollar row S N O और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा डॉट और उसके बाद मैं लिखूँगा हेलो। मैंने यहाँ पर सबसे पहले ये जो सीरियल नंबर था वो लिखा, अब मैं लिखूँगा हेलो और उसके बाद मैं लिखूँगा डॉलर, यहाँ पर मैं वापस से डॉट लगाऊंगा, लिखूँगा डॉलर रो और मेरे पास क्या है, मेरे एरे के अंदर, मेरे एरे के अंदर और मेरे पास है सीरियल नंबर, नेम और डेस्टिनेशन। नेम मान लो यहाँ पर मैं लिखता हूँ name, hello name, welcome to, और उसके बाद जो भी उसकी ट्रैवल डेस्टिनेशन है वो मैं यहाँ पर लिख दूंगा डॉलर रो और डी ई एस टी। मैंने सारी जगह डॉट्स लगा दिए ना, यहाँ डॉट लगाया, यहाँ डॉट लगाया, आ, ओके यहाँ डॉट नहीं लगाया मैंने, कहाँ डॉट नहीं लगाया, यहाँ डॉट नहीं लगाया। तो आप समझो इस चीज़ को, ये एक स्ट्रिंग है, ये दूसरी स्ट्रिंग है, ये तीसरी स्ट्रिंग है मेरी, और इन सबको मैंने डॉट ऑपरेटर से जोड़ा हुआ है। ये मेरी चौथी स्ट्रिंग है, ठीक है, 1 2 3 4, और ये पांचवी स्ट्रिंग है। तो ये काम करना चाहिए अभी, ठीक है। तो मैंने इसको सेव किया और मैं इसको यहाँ पर सेलेक्ट डेटा को रन करूँगा और ये देखो, आ, नंबर 1 आया, hello Harry welcome to China, hello Rohan welcome to Wuhan, hello Shubham welcome to Bihar, hello Vikrant welcome to Russia. तो यहाँ पर देखो मैंने डॉट नहीं लगाया, डॉट भी लगा सकते हो यार आप चाहो तो, तो ये सब आपकी मर्ज़ी है यार, ठीक है। आप यहाँ पर किस तरह से फैच करना चाहते हो। आ, ये जो मैंने यहाँ पर नंबर ऑफ़ रिकॉर्ड्स शो किए, आ, मैं यहाँ पर लिखूँगा records found in the database.
तो यहाँ पर जो नंबर है उसके बाद records found in the database आ जाएगा, 6 records found in the database. और ये देखो ये सारी की सारी चीज़ें जो है प्रिंट हो गई हैं। सो आई होप कि जो फैचिंग है वो आप लोगों को समझ में आ गई होगी डेटाबेस से किस तरह करनी है। गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक ये PHP की playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको काइंडली एक्सेस कर लेना। इसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ और ये वो जगह है जहाँ पर मैं सारे के सारे वीडियोस जो है डालूंगा, तो आप लोग इसको यहाँ क्लिक करके बुकमार्क कर लेना या नीचे क्लिक करके इसको सेव भी कर लेना। और अगर आप लोगों ने अभी तक ये एक्सेस नहीं करी है तो आप लोगों को जो है काफ़ी चीज़ें जो है आपने मिस कर दी होंगी अगर आप ये वीडियो देख रहे हो डायरेक्टली। तो बहुत सारे लोग जो है सर्च रिजल्ट्स में आते हैं यूट्यूब के और एक पर्टिकुलर वीडियो देख के जाते हैं डायरेक्टली, तो उन लोगों को मुझे बताना पड़ता है कि ये playlist एग्जिस्ट करती है और मुझे इस playlist का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में देना पड़ता है। जैसे अगर ये कोर्स आपको अच्छा लग रहा है और ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल रह रहे हैं तो मुझे प्लीज़ एक लाइक दीजिए। लाइक करने से यूट्यूब को पता चलता है कि ये वीडियोस अच्छे हैं और वो इस कंटेंट को पुश करता है, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेंगे तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आप लोगों के लिए बना पाऊँगा। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.